हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Rajasthan Academy पे। जैसे आपको पता है, हम लोग रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो जयपुर यूनिवर्सिटी है, जिसे आप Dr Bhimrao Ambedkar law university के नाम से जानते हैं, उसके Admission Process के बारे में। काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि उसके भी कोई एंट्रेंस एग्जाम होंगे क्या, एंट्रेंस एग्जाम कब से स्टार्ट होंगे। तो फर्स्ट जो बात है वो ये है कि Dr Bhimrao Ambedkar law university कोई एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाती है, ना ही थ्री ईयर LLB के लिए, ना ही फाइव ईयर LLB के लिए। तो आपका कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है। फिर एडमिशन किस प्रकार होता है, तो एडमिशन आप जो फॉर्म फिलअप करेंगे उसकी कट ऑफ रहती है, जिस कॉलेज की जो कट ऑफ रहेगी, कैंपस की जो कट ऑफ रहेगी, उस बेस पे आपका एडमिशन होता है। सेकेंड क्वेश्चन रहता है कि अब एडमिशन कैसे होगा, उसकी प्रोसेस क्या रहती है। तो उसके लिए हाल ही में दो नोटिफिकेशंस आए हैं। एक नोटिफिकेशन आया है कि जो आपका ALU यूनिवर्सिटी का एकेडमिक कैलेंडर है वो निकला है, उसमें बताया गया कि इस प्रकार एडमिशन की प्रोसेस क्या रहती है। दूसरा, एक न्यूज़पेपर के अंदर आपकी ALU यूनिवर्सिटी के लिए एक आर्टिकल आया है जिसमें एडमिशन के बारे में बताया गया है। तो उन दोनों को हम देखते हैं, एनालाइज करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि एडमिशन कब तक हो सकते हैं। पर जब भी एडमिशन आपके स्टार्ट होंगे, हम लोग आपको इस चैनल के अंदर और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको सबसे पहले इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, नोटिफिकेशन आते ही आपको दे दिया जाएगा। चलो अब हम देखते हैं स्क्रीन के ऊपर क्या नोटिफिकेशन आया हुआ है, क्या न्यूज़ आई हुई है, वो सब।
देखिए, जो आप स्क्रीन पे एकेडमिक कैलेंडर देख पा रहे हैं वो आपको Dr Bhimrao Ambedkar law university की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। मैंने वहीं से इसको डाउनलोड किया है। कैसे डाउनलोड किया है वो जानना है तो आप कमेंट कीजिए। बाकी इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर देखने को मिलेगी। ये एकेडमिक जो कैलेंडर है वो एक जून को आया है। ये दो हज़ार तेईस चौबीस का जो नया सेशन स्टार्ट होने वाला है उसके लिए है। देखिए, इसके अंदर दिया हुआ है कि आपको एडमिशन के लिए जो एप्लीकेशन मतलब आवेदन करना रहेगा, फॉर्म भरना रहेगा, उसकी डेट दी हुई है एक जून से लेकर पंद्रह जून। जो हम देख चुके हैं कि एक जून से पंद्रह जून के बीच में ऐसी कोई डेट हमारे पास नहीं आई है, वेबसाइट पे भी नहीं आई है और कोई नोटिफिकेशन भी नहीं आया है इसका। इसके बाद सेकंड चीज़ हम देखते हैं कि जो पीजी एडमिशन टेस्ट होने वाला है, जो वन ईयर LLM होती है, उसका जो एंट्रेंस टेस्ट होता है उसके बारे में बोला है। उसमें इन्होंने बोला है सत्रह जून से लेके बाईस जून का। फिर इन्होंने बताया है यूजी पीजी एडमिशन लिस्ट, वो बताइए तीस जून, और जो सेशन स्टार्ट होगा वो उन्होंने बताया एक जुलाई।
अब जो ओल्ड सेशन और उनके जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो एप्लीकेशन का इन्होंने बताया है एक सितंबर से लेकर तीस सितंबर तक। फिर उसके बाद में इन्होंने बताया हॉलीडे कि हॉलीडे कब रहेगा, तो वो हमारा बताया गया है एक अक्टूबर से लेकर चौबीस अक्टूबर तक हॉलीडे है। फिर उसके बाद दिवाली, जो दिवाली ब्रेक होने वाला है वो छः नवंबर से लेके पंद्रह नवंबर तक होने वाला है यूनिवर्सिटी का। इसके बाद में जो ओल्ड सेशन का सेमेस्टर एग्ज़ाम होता है फाइव ईयर एलएलबी के अंदर, उसके बारे में बताया इन्होंने कि वो एग्ज़ाम आपके कंडक्ट होने वाले हैं पंद्रह जून से लेके अट्ठाईस जून तक। इसके बाद में रिटर्न जो जो एग्ज़ाम रहते हैं वो सब इसमें आएंगे। फिर विंटर वेकेशन बताइए, वो बताइए इन्होंने पच्चीस दिसंबर से लेके इकतीस दिसंबर तक। इसके बाद इन्होंने बताया है जो सेमेस्टर का एग्ज़ाम हुआ है उसका रिज़ल्ट ये तीस जनवरी तक डिक्लेयर कर देंगे। फिर इसके बाद इन्होंने बताया है जो जो नेक्स्ट सेमेस्टर एग्ज़ाम के लिए फॉर्म भरे जाएंगे वो तीस फरवरी से लेके सोलह फरवरी के अंदर होंगे। इसके बाद हम देखते हैं जो एग्ज़ाम होते हैं, जो एनुअली एग्ज़ाम होते हैं थ्री ईयर एलएलबी के अंदर, टू ईयर एलएलएम के अंदर, तो वो एग्ज़ाम कब से होंगे, तो वो एग्ज़ामिनेशन है उनके फॉर्म फिलअप होंगे, वो उन्होंने बताया एक फरवरी से लेके पंद्रह फरवरी के अंदर रहेगा। फिर इसके बाद में जो सर्टिफिकेट और डिप्लोमा एग्जामिनेशन है वो एग्जामिनेशन के फॉर्म सत्ताईस फरवरी तक रहेंगे। फिर जो एनुअल एग्जामिनेशन है जो यूजी है उसके रहेंगे आपके दो मार्च से लेके सोलह मार्च के अंदर, और जो पीजी के एग्ज़ाम है वो एक अप्रैल से लेके पंद्रह मई तक रहेंगे। और फिर उसके बाद जो सेमेस्टर एग्ज़ाम होते हैं उनके बारे में बताया है कि वो आपके स्टार्ट होंगे सेमेस्टर एग्ज़ाम एक मई से पंद्रह मई तक वो रहने वाले हैं। उसके बाद आपके जो सेमेस्टर वाले रिज़ल्ट है, मतलब सेमेस्टर का जो रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा वो आपका पंद्रह जून तक आ जाएगा। और जो समर वेकेशन है वो एक मई से लेके तीस जून तक रहने वाला है। तो ये हो गया जो नया सेशन स्टार्ट होने वाला है उसके बारे में पूरा एनुअल कैलेंडर जो यूनिवर्सिटी ने डिक्लेयर किया है। इसके अंदर इसमें बता, उन्होंने रिजल्ट तक बताया है कि रिजल्ट कब कैसे डिक्लेयर होगा, कैसे क्लासेज होगी और सब कैसे होगा, तो इन्होंने इन्होंने सब चीज़ डिटेल से बताई है। बट इसमें हमारे लिए अभी इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इन्होंने एडमिशन के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म और रिटर्न एग्ज़ाम की बात की है वो उन्होंने एक जून से लेके पंद्रह जून तक बात की है, बट अभी तक वो स्टार्ट नहीं हुआ है। इसके अकॉर्डिंग एक न्यूज़ भी आई हुई है दैनिक भास्कर के अंदर, वो हमने हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप और इंस्टा चैनल पे स्टोरी भी लगाई थी, तो इस पर आप देख सकते थे। मतलब आप लोगों पहले से जुड़े हुए तो आपने वो देखी है, नहीं देखी है तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए हमारे ग्रुप्स को।
उन्होंने बताया कि कुछ कारण से जो यूनिवर्सिटी है उसका जो सेशन है वो लेट स्टार्ट होने वाला है। तो अब हम देखते हैं कि सेशन कब स्टार्ट होगा। तो इसमें सबसे पहले तो ये है कि जो वीकेंड पीरियड है वो कंप्लीट हो जाए तीस जून वाला। तीस जून का कंप्लीट होने के बाद कुछ इनका जो प्रैक्टिकल फाइल और जो प्रोजेक्ट्स है वो सबमिट करने का रहेगा। तो हम ये देख सकते हैं इस एकेडमिक कैलेंडर और उस न्यूज़ के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन जुलाई के अंदर स्टार्ट होगा। तो जुलाई फर्स्ट वीक या फिर जुलाई सेकेंड वीक के अंदर आपका एग्जामिनेशन जो एप्लीकेशन है वो आप लगा पाएंगे और अप्लाई कर पाएंगे। और इसके बारे में जब भी भी डेट आएगी तब हम लोग आपको बता देंगे कंफर्म डेट। अभी ये एक अनुमान है जो हम इन डेट्स के अकॉर्डिंग और जो न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई है दैनिक भास्कर में, राजस्थान पत्रिका में, उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं कि पंद्रह जुलाई के पास में आपका एडमिशन फॉर्म स्टार्ट होगा। और उससे रिलेटेड कोई भी और डिटेल चाहिए आपको तो वो हम प्रोवाइड करवाएंगे, बट पहले एक बार डेट आ जाए कि कब स्टार्ट हो रहा है। और ये डेट आपको न्यूज़पेपर भी यदि आपके घर पे आता है, आप रीड करते हैं, तो आपको न्यूज़पेपर के द्वारा भी बताया जाएगा कि इस टाइम पे इस मतलब यूनिवर्सिटी के एडमिशन फॉर्म स्टार्ट हुए हैं। अब एडमिशन किस प्रोसेस से होगा, कैसे होगा, उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो एडमिशन की प्रोसेस एकदम सिंपल रहेगी कि आप एप्लीकेशन फॉर्म लगाएंगे तो आपके ट्वेल्थ के जो परसेंटेज हैं और यदि आप थ्री ईयर एलएलबी कर रहे हैं तो आपका बीकॉम, बीएससी, बीए जो भी आपकी बैचलर डिग्री है उसके जो हाईएस्ट परसेंटेज रहेंगे उसके अकॉर्डिंग होगी। तो ये जो आने वाली है वो जनरल की, ओबीसी की, एसटी, एससी की, ईडब्ल्यूएस की अलग-अलग कट ऑफ रहेगी, उनके अकॉर्डिंग आपका नंबर आएगा। तो आप जिस भी कॉलेज के अंदर आप जैसे कुछ कॉलेज अप्रूव्ड है गवर्नमेंट की तरफ से तो वो गवर्नमेंट कॉलेजों में आप फॉर्म भर सकते हैं। इसी के साथ प्राइवेट कॉलेजों में भी आप एडमिशन ले सकते हैं और आप यूनिवर्सिटी के कैंपस में भी एडमिशन फॉर्म लगा सकते हैं जब आपका स्टार्ट हो। तो जब स्टार्ट होगा तो आप डिसाइड करना कि आपको कहाँ एडमिशन फॉर्म लगाना है। बाकी एडमिशन फॉर्म का एक नॉर्मल शुल्क रहता है, उसके अकॉर्डिंग आप दो तीन जगह भी एक साथ फॉर्म लगा सकते हैं, जिससे आपका एक कॉलेज में ना हो तो सेकंड कॉलेज में आपका नंबर आ जाए। Thank you for watching. और कोई डिटेल चाहिए और कोई डाउट है आपका तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।